हेलो स्टूडेंट, आप लोग सब कैसे हैं? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे और आजकल Half Yearly एग्ज़ाम्स की तैयारियों में बिज़ी होंगे। आज हम बात करेंगे Half Yearly एग्ज़ाम के Accountancy पेपर की, ठीक है। तो वैसे बोर्ड में एग्ज़ाम जो Accountancy का आता है वो 80 मार्क्स का आता है, जिसमें 36 मार्क्स की पार्टनरशिप होती है आपकी पहली फर्स्ट बुक, कंपनी होती है आपके कंपनीज Accounts होते हैं 26 मार्क्स के, और एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट होती है 20 मार्क्स की। तो फ़िलहाल पेपर तो 80 मार्क्स का ही आएगा, लेकिन स्कूल के अंदर ऑलमोस्ट सब स्कूल में पार्टनरशिप वाली बुक जो फर्स्ट बुक है वो तो सबने कंप्लीट करा दी है सब स्कूल के अंदर, लेकिन कुछ स्कूल ने पहले कंपनी कराई है सेकंड बुक जो 26 मार्क्स की होती है, और कुछ कंपनी, कुछ स्कूल में कंपनी के बजाय उन्होंने एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट कराई है। तो पेपर तो ओवरऑल 80 मार्क्स का ही आना है। तो जिन स्कूल में पार्टनरशिप तो सभी में है, तो पार्टनरशिप अगर थर्टी, थर्टी सिक्स मार्क्स की होती है और कंपनी होती है 24 की, तो अगर किसी स्कूल में एनालिसिस नहीं कराई है तो आप ये मोटा मोटा मान लीजिए कि जो एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो 20 मार्क्स की है, तो हम टेन टेन मार्क्स दोनों में डिवाइड करते थे, 10 मार्क्स पार्टनरशिप में डिवाइड कर देते हैं और 10 मार्क्स हम कंपनी में डिवाइड करते हैं। तो ऐसे समझ लीजिए कि हमारी पार्टनरशिप जो होगी वो 46 मार्क्स की होगी और जो कंपनी होगी हमारे Accounts हो गए वो 34 मार्क्स हो, 34 मार्क्स के हो गए। और ये मान लें कि किसी के स्कूल में पार्टनरशिप के साथ कैश फ्लो करा लिया है वाली बुक जो है एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट करा लिया है, तो आप समझ लीजिए कि कंपनी हमारी 24 मार्क्स की हट गई है, तो वो 24 मार्क्स हम पार्टनरशिप में और उसमें डिवाइड कर देते हैं। तो फिर कंपनी हटाने के बाद पार्टनरशिप होगी हमारी 36 प्लस 12 48 मार्क्स की, और एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट होगी हमारी 20 प्लस 12 32 मार्क्स की। तो ओवरऑल इस तरीके से मार्क्स एडजस्ट होने चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं कि पेपर का पैटर्न, वैसे तो पेपर का बोर्ड का पैटर्न है, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन उसी हिसाब से आने चाहिए। जैसे 1 मार्क्स के 20 क्वेश्चन हैं आपके टोटल 80 मार्क्स में जो हैं वो 1 मार्क के 20 क्वेश्चन हैं, 3 मार्क्स के 6 क्वेश्चन हैं तो 18 मार्क्स के वो हो गए, 4 मार्क्स के 3 क्वेश्चन हैं वो आपके 12 मार्क्स के हो गए, और 6 मार्क्स के 5 क्वेश्चन हैं वो 30। तो इससे ओवरऑल 80 मार्क्स का ये टोटल पेपर बनता है। तो इन 80 मार्क्स को सब टीचर इसी में एडजस्ट करेंगे। तो 20 मार्क्स तो आपके आने ही आने, यानी एक, एक परसेंट ऐसा कह सकते हैं कि 80 का 25% हो गया आपका, 25% हो गया 20 मार्क्स, तो 20 मार्क्स के 1 1 मार्क्स के क्वेश्चन तो आने ही हैं। तो हम पहले सारे स्कूल्स में पार्टनरशिप तो आनी ही आनी है, पार्टनरशिप वाली बुक तो आनी है, हम उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं कि उसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन से हैं और Half Yearly में कौन कौन से क्वेश्चन जो है वो आने की पॉसिबिलिटीज़ है। तो पार्टनरशिप में सबसे पहला जो चैप्टर होता है वो अकाउंटिंग ऑफ पार्टनरशिप, जिसे हम फंडामेंटल कहते हैं।
ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। बोर्ड के अंदर भी ये जो पार्टनरशिप आपकी 36 मार्क्स की है, इसमें 10 मार्क्स तो इसी को अलॉटेड है। तो इसकी सबसे पहले फंडामेंटल्स की हम बात करते हैं। तो फंडामेंटल्स में जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं वो सबसे पहला टॉपिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट है। इसके अंदर जिसमें आप पी एल अप्रोप्रिएशन बनाते हो, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। दूसरे दूसरे नंबर पर है हमारा rules applicable in the absence of partnership deed, ठीक। तीसरा टॉपिक है हमारा गारंटी ऑफ मिनिमम प्रॉफिट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और लास्ट नंबर पे हमारा पास्ट एडजस्टमेंट। तो इसमें पास्ट एडजस्टमेंट में आपको और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट जो हमारा प्रॉफिट है, पीएल अप्रोप्रिएशन, इन सब के लिए जो साइड आइटम्स हैं, जो मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो एलिमेंट्स हैं, वो दोनों के लिए आपको तैयार करनी है, वो तो आपको आने ही चाहिए, अलग से भी आने चाहिए और इनमें जो इन्वॉल्व होते हैं वो भी आने चाहिए। वो है interest on drawings, interest on capitals, partners commission etcetera. तो ये तो ओवरऑल हर एक हर एक पास्ट एडजस्टमेंट हो या डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट हो, वो सब में इन्वॉल्व होता है। तो पहली बात है, जो बड़ा क्वेश्चन जो आने की उम्मीद है सिक्स मार्क्स का है, वो ज़्यादातर आपको पीएल अप्रोप्रिएशन से ही आने के चांसेस रहते हैं। लेकिन अगर गारंटी का भी एक क्वेश्चन होता है जिसमें लॉन्ग होता है, लॉन्ग क्वेश्चन बनता है, अगर वो क्वेश्चन आए तो ये क्वेश्चन पीएल अप्रोप्रिएशन वाला रिमूव हो सकता है, क्योंकि गारंटी वाले उस टॉपिक के अंदर भी पीएल अप्रोप्रिएशन बन जाता है। तो मेन टॉपिक जो है पीएल अप्रोप्रिएशन जिसमें बनता हो वो मार्क्स, वो क्वेश्चन तो हमारा सिक्स मार्क्स का आना ही आना है। और साथ साथ में पास्ट एडजस्टमेंट का एक छोटा क्वेश्चन जो आपको थ्री या फोर मार्क्स का पास्ट एडजस्टमेंट का क्वेश्चन है। तो फंडामेंटल में इस तरीके से आपको वो वो क्वेश्चन जिसमें पीएल अप्रोप्रिएशन प्रिपेयर होता है वो इंपॉर्टेंट है, और एक पास्ट एडजस्टमेंट का टॉपिक इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हमारा अगले टॉपिक जो होते हैं वो रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म होती है। रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म में हमारा चेंज इन पीएसआर है, change in profit sharing ratio है, एडमिशन ऑफ ए पार्टनर है, रिटायरमेंट ऑफ ए पार्टनर है, ठीक है, और डेथ ऑफ ए पार्टनर है, और एक लास्ट हमारा जो टॉपिक है वो अलग से है डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म। इनमें बाकी बचे हुए क्वेश्चन के आने के हैं, तो हम चैप्टर वाइज ले लेते हैं। सबसे इन सब में जो सबसे इंपॉर्टेंट जो चैप्टर है वो एडमिशन ऑफ अ पार्टनर है। एडमिशन ऑफ अ पार्टनर के अंदर लॉन्ग क्वेश्चन बोर्ड के अंदर भी आपको आना ही आना है, और वो लॉन्ग क्वेश्चन जो है वो अगर सिंपल क्वेश्चन आता है तो हो सकता है वो पूरा आ जाए बैलेंस शीट तक, लेकिन अगर एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल और वो जो when new partners capital is missing in the question होता है जिसमें प्रोपोर्शनेट कैपिटल वगैरह निकाल होते हैं, उन दोनों में से अगर आता है तो फिर क्वेश्चन आपको बैलेंस शीट तक नहीं आएगा, ओनली कैपिटल अकाउंट तक ही आएगा।
तो वो क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट है, वो बड़ा क्वेश्चन आता ही आता है और वो इंटरनल चॉइस के साथ आएगा। उसके साथ पॉसिबिलिटी जो है वो अभी तक ज़्यादा ये है कि एडमिशन के साथ रिटायरमेंट के क्वेश्चन की चॉइस लगती है, ठीक है। उसके बाद एक छोटे टॉपिक भी हैं आपके थ्री फोर मार्क्स के अंदर, उसके अंदर ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल है, treatment of workman compensation reserve है, treatment of investment fluctuation reserve है। ये सब इनके ऊपर छोटे क्वेश्चन अलग से आ, आ, आने की थ्री या फोर मार्क्स में आने के चांसेस हैं। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा रिटायरमेंट। रिटायरमेंट में लॉन्ग क्वेश्चन तो मैंने पहले ही आपको बोल दिया, एडमिशन के साथ जो चॉइस लगेगी सिक्स मार्क्स क्वेश्चन की, वो बोर्ड में अप्रॉक्सीमेटली नाइन्टी परसेंट यही होता है कि एडमिशन और रिटायरमेंट में लगती है। तो लॉन्ग क्वेश्चन तो आपको इसका भी प्रिपेयर करना ही है, वैसे ही करना है। इसमें भी सिंपल क्वेश्चन आए तो हो सकता है मे बी बैलेंस शीट तक आ जाए, लेकिन अगर एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल इसमें भी आएगा तो वो बैलेंस शीट तक नहीं आएगा, वो सिर्फ पार्टनर्स कैपिटल तक ही आएगा, उससे आगे बैलेंस शीट बनाने को नहीं कहा जाएगा, ठीक है। थ्री फोर मार्क्स के क्वेश्चन इसमें भी हो सकते हैं छोटे, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो का रेशियो का क्वेश्चन हो सकता है, ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल का हो सकता है, और वैसे ही ट्रीटमेंट ऑफ डब्ल्यू सी आर और वो सेम जैसे एडमिशन में वो इसमें भी पूछे जा सकते हैं, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर है हमारा death of a partner. Death of a partner में थ्री फोर मार्क्स का अगर क्वेश्चन आता है तो वो तो आ, आपका पी एल सस्पेंस का आता है, वही चांसेस रहता है। लेकिन अगर बड़ा क्वेश्चन आएगा तो सिक्स मार्क्स का अगर आएगा तो वो आपका preparation of partners deceased partner capital account, वो क्वेश्चन आने के चांस वही रहता है। सिक्स मार्क्स का अगर आएगा तो वही आएगा फिर preparation of deceased partners capital account. और इसके अंदर फोर मार्क्स में एक और इंपॉर्टेंट है कि preparation of deceased partner executor account, जिसमें वो लोन की शेप में बनता है, परसेंटेज ऑफ लोन दिया होता है उसका पेमेंट, तो वो वाला अकाउंट, वो वाला टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है। डेथ ऑफ ए पार्टनर के बाद डिसोल्यूशन की partnership, dissolution of partnership firm की बात करें तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो होती हैं वो जनरल एंट्रीज होती हैं, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो जनरल एंट्रीज आपने प्रिपेयर करनी है। हाँ, अगर बाई चांस जनरल एंट्रीज नहीं आती है तो आपको, आपको री, रियलाइजेशन बना, बनाने का आ सकता है, सिर्फ ओनली रियलाइजेशन अकाउंट्स आ सकता है। तो इसमें जनरल, जनरल एंट्रीज जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर किसी वजह से वो मिस होती हैं तो आपको रियलाइजेशन बनाने का क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। उसके बाद है, हाँ, इसमें थ्योरी की बात करें तो एक थ्योरी का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, difference between the dissolution of partnership and partnership firm. इसके वन मार्क्स में भी क्वेश्चन होते हैं और ये डिफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको थ्योरी में इसको प्रिपेयर करना है। तो ये तो रह गया। इसमें पहले चैप्टर की बात एक में छूट गई है कि जो फंडामेंटल हमारा चैप्टर है उसके अंदर एक साथ में गुड चैप्टर जुड़ा हुआ है, गुडविल, वैल्यूएशन ऑफ गुडविल। वो आप ये समझिए कि वो फंडामेंटल के साथ ही है, तो उसमें थ्री फोर मार्क्स का जो है वो आपको गुडविल का क्वेश्चन आने के पॉसिबिलिटी रहती है, जिसमें सुपर प्रॉफिट सबसे इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर क्वेश्चन आता है आपका एवरेज प्रॉफिट का, तो वो विद विद एडजस्टमेंट आ सकता है। एवरेज प्रॉफिट में विद एडजस्टमेंट जो होता है उसका क्वेश्चन आने के चांस रहते हैं, तो वो थ्री फोर मार्क्स का क्वेश्चन वो भी आ सकता है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा कंपनीज। अगर आपके साथ पार्टनरशिप के साथ कंपनीज अकाउंट आ रहा है तो फिर कंपनीज अकाउंट कैसे तैयार करना है। कंपनीज अकाउंट में बड़ा क्वेश्चन तो सबको पता है, वो प्रोराटा अलॉटमेंट के ही 90% चांस रहते हैं कि प्रोराटा अलॉटमेंट का क्वेश्चन आपको आए, तो वो आपको तैयार करना है। और इसमें कंपनीज अकाउंट के साथ इश्यू ऑफ शेयर के साथ इश्यू ऑफ डिवेंचर भी है, तो सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आपको प्रोराटा अलॉटमेंट का भी आ सकता है और उधर डिवेंचर का क्वेश्चन भी दो तीन टॉपिक मिलाकर आपको वो आ सकता है। उसके बाद इसके अंदर छोटे क्वेश्चन के लिए बहुत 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 सारे क्वेश्चंस हैं। वो है कॉल्स इन एडवांस का क्वेश्चन है आपका, और calculation calculate the amount received on allotment है, balance sheet, disclosure of share capital in the balance sheet very very important है। और छोटे क्वेश्चन जो होते हैं वो आपके फॉरफीचर और रीइश्यू वाले क्वेश्चन होते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये सब छोटे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। थ्री फोर मार्क्स के कोई क्वेश्चन आने हैं तो इनमें कोई भी इन्वॉल्व हो सकता है। इसके अंदर थ्योरी भी इंपॉर्टेंट है, थ्योरी आपको करनी चाहिए। थ्योरी के क्वेश्चन में आपके ESOP employ stock option plan है, स्वेट इक्विटी शेयर्स है, प्राइवेट प्लेसमेंट है, ये क्वेश्चन, और difference between the capital reserve and reserve capital, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको तैयार करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सेक्शन 52 टू, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वन मार्क्स में इनमें से कोई भी टॉपिक उसमें आ सकता है, जिसमें यह है state the purpose for which for which security premium may be utilise. Section 52 2, state the purpose for which security premium may be utilise, ये आपको थ्योरी में भी इंपॉर्टेंट है और इसका प्रैक्टिकल भी बन के आ सकता है। तो कंपनी इशू ऑफ शेयर्स में आपके ये सब टॉपिक हैं और साथ में है डिवेंचर्स, तो डिवेंचर्स में भी डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक हैं, ठीक है। तो वो टॉपिक क्या है, सबसे पहले तो issue of debenture with terms of redemption सबसे इंपॉर्टेंट है। Issue of debenture with terms of redemption, जिसमें आपके छह केसेस हैं, issue of share, issue of debenture at par, repayable at par, issue of debenture at par, repayable at premium, यानी इशूड रिपेबल एट पार और रिपेबल एट प्रीमियम, ये दोनों वाले जो टर्म्स विद रिडम्पशन है वो इंपॉर्टेंट है। उसके बाद वेंडर वाला issue of share, issue issue of debenture to vendor for purchase of asset और परचेज ऑफ रनिंग बिजनेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद interest on interest on debentures का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, और issue of debenture for collateral securities भी है इसके अंदर। तो सबसे इंपॉर्टेंट तो ये रहेगा issue of debenture with terms of redemption और वेंडर का, और इंटरेस्ट ऑन डिवेंचर्स वाला टॉपिक, ये इंपॉर्टेंट सबसे रहते हैं। तो डिवेंचर और इशू ऑफ डिवेंचर और इशू ऑफ शेयर मिला के ये तो टोटल आपका कंपनीज अकाउंट है। अब जिन स्कूलों में कंपनी नहीं है कराई गई है, उनमें एनालिसिस कराई है, तो एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो वो रिप्लेस करेगी कंपनी को, तो फिर उसकी बजाय आपको जो एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट के क्वेश्चन आएंगे वो, तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है आपका कैश फ्लो स्टेटमेंट, जिसमें लॉन्ग क्वेश्चन तो आना ही आना है, सिक्स मार्क्स का पक्का है, गारंटेड है। और जो आता है उसमें एडजस्टमेंट जो है वो आपके बोर्ड के अकॉर्डिंगली सिर्फ डेप्रिसिएशन, टैक्स और डिविडेंड, इसके अलावा कोई एडजस्टमेंट आपके कोर्स में नहीं है। तो आपको डेप्रिसिएशन की सारी एडजस्टमेंट आनी चाहिए और डिविडेंड और टैक्स की आनी चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके अलावा थ्योरी के क्वेश्चन वन वन मार्क्स के हैं, वो इसमें इन्वॉल्व हो जाएंगे। और साथ में दूसरा चैप्टर कंपैरेटिव कॉमन में से फोर मार्क्स का क्वेश्चन तो बोर्ड में भी है, तो इसमें भी कंपैरेटिव कॉमन का क्वेश्चन ईजी होता है, बहुत आराम से होता है, वो आपको तैयार करना है, वो आना है। पहला चैप्टर में भी थ्री फोर मार्क्स का आ सकता है, उसमें आपको कंपनी की बैलेंस शीट याद करनी है, प्रॉपर हेड याद करने हैं कि कौन से हेड में कौन सी आइटम आएगी, क्या आएगी, वो आपको पूरा पहले पहला चैप्टर तो आपको पूरा याद करना ही करना है। कंपनीज बैलेंस शीट जो है वो आपको याद करनी करनी है। अब बात रह गई कि बाकी जो है वो रेशो है, रेशो अकाउंटिंग रेशोज। तो अकाउंटिंग रेशोज में वैसे तो आपको पता है कि अकाउंटिंग रेशोज का क्लासिफिकेशन करें तो लिक्विडिटी रेशोज है, लिक्विडिटी रेशो में करंट रेशो है और क्विक रेशो है। उसके बाद हम बात करते हैं सॉल्वेंसी रेशो, उसमें काफ़ी सारी रेशो है, डेप्ट इक्विटी रेशो है, डेप्ट टू टोटल फंड रेशो है और प्रोप्राइटरी रेशो है और total डेप्ट टू कैपिटल एम्प्लॉयड रेशो है, काफ़ी सारी तीन, दो तीन रेशो, एक दो एक इसमें एडिशनल रेशो इस साल ऐड हुई है, दो टर्नओवर रेशो वाली में, तो ये है। उसके बाद इक्विटी रेशो है, इसमें स्टॉक टर्नओवर रेशो है, वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशो है, debtors trade receivable turnover ratio है, ट्रेड पेबल टर्नओवर रेशो है, फिक्स, अब दो नई रेशो भी ऐड हुई है, फिक्स एसेट टर्नओवर रेशो है और total total asset turnover ratio है। तो ये सब हैं तो बहुत सारी, लेकिन इसमें अगर इंपॉर्टेंट की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो इन्वेंट्री टर्नओवर रेशो आपका। इन्वेंट्री टर्नओवर रेशो तो आपको तैयार होनी चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद मैं बात कहूँगा कि जो नई रेशो आई है इसके अंदर वो आपको वो तैयार करनी है। और इसी तरह सॉल्वेंसी रेशियो के अंदर डेप्ट इक्विटी रेशियो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डेप्ट इक्विटी रेशियो, प्रोप्राइटरी रेशियो। और अगर जो जो नई आई है उसको आपको, क्योंकि वो नई पहली बार इंट्रोड्यूस हुई है तो उसको भी कर लेना चाहिए। आखिरी रेशियो है हमारी प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो। प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो इसके अंदर भी बहुत सारी रेशियो है, परसेंटेज में आंसर आता है। पहली है ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो, दूसरी है नेट प्रॉफिट रेशियो, फिर ऑपरेटिंग रेशियो, फिर ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो, फिर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जिसे R O I, return on investment बोलते हो आप, ये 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 इंपॉर्टेंट रेशियोज है। तो इसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट रेशियोज रहती है वो ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो रहती है, operating ratio, operating profit ratio रहती है, ठीक है, और आर ओ आई सबसे इंपॉर्टेंट है।
तो इस तरीके से आपको रेशो का ये जो चैप्टर वो कवर होगा। और एक थ्योरी का चैप्टर है, सेकंड चैप्टर है, उसमें थ्योरी जो है ऑलमोस्ट थ्री पेज की है और उसमें आपको पता है कि importance, objective of financial statement है, सिग्निफिकेंस है, ये ऑलमोस्ट कुछ कुछ चैप्टर तो आपने इलेवेंथ में ही प्रिपेयर करे हुए थे इसके, यूज़र ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है। और दो टॉपिक और अगर इसमें थ्योरी के ऐड हो गए, वर्टिकल एनालिसिस और हॉरिजॉन्टल, वो सबसे इंपॉर्टेंट है, वर्टिकल एनालिसिस और हॉरिजॉन्टल। तो आग इन दोनों को और साथ में वो जो बाकी हैं उनके हेडेड्स याद कर लीजिए, इलेवेंथ से ही याद है आपको, तो ये आपका चैप्टर प्रिपेयर हो जाएगा। तो इस तरह मिलाकर आपका टो, टोटल जो पेपर बनेगा Half Yearly में वो 80 मार्क्स बनेगा। क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन वैसे ही आने चाहिए, वो ठीक है, स्प्लिट कर देंगे। अगर कंपनी है तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का जो चैप्टर है वो वाला 20 मार्क्स है, वो इनमें 10 10 मार्क्स मान लीजिए अप्रॉक्सीमेटली। और अगर कंपनी नहीं आ रही है, कैश फ्लो आ रहा है, तो 24 मार्क्स पार्टनरशिप, उसमें हाफ हाफ जोड़ लीजिए ट्वेल्व ट्वेल्व मार्क्स के। तो इस तरीके से पेपर तैयार होगा और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके, इन्हीं में से चांस रहता है, ठीक है। बाकी रहेगी बोर्ड की बात कि बोर्ड में पूरा 80 मार्क्स का आएगा, कैसे नंबर वाइज क्वेश्चन आएंगे, किस चैप्टर से इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, क्या क्वेश्चन की वेटेज है, क्या पार्टनरशिप की वेटेज है, क्या कंपनी की वेटेज है, क्या एनालिसिस की वेटेज है, और बोर्ड का पेपर कैसे प्रिपेयर होगा, वो हम ये आपकी जो इसके लिए वीडियो जो है वो एट अर्लीस्ट नेक्स्ट मंथ में, नवंबर में, दिसंबर में आपको आपको प्रोवाइड कर देंगे।